आज प्रस्तुत है हिंदी कहानी सोच। सास बहू का रिश्ता ऐसा होता है जो परायेपन से अपनेपन तक की दूरी तय करता है। ऐसा हो इसके लिए ज़रूरी है बदला नज़रिया। अतुल सालों बाद विदेश से लौटा था। एयरपोर्ट से सीधे अपने शहर की ट्रेन उसने पकड़ ली थी। चार सालों तक विदेश में रहने के बाद अब की बार उसे छुट्टी मिली थी। शहर तक जाने के लिए रात की ट्रेन ही उससे सबसे सुविधाजनक लगी थी। एसी अपार्टमेंट में खुद को सहज महसूस करने के बाद उसने यादों की फरिश्ते को टटोला। शहर की कचौरियाँ, नमकीन, मिठाई उसे याद आ गई। मुंह में पानी आ गया। विदेश में ऐसा स्वाद कहाँ था, बल्कि वहाँ तो यह व्यंजन देखने को भी नसीब नहीं होते थे। भूले बिसरे अच्छे बुरे रिश्तेदार मित्र भी उसे याद आ रहे थे। बड़े दिनों बाद उसने उनसे वह मिलेगा। सुबह जब ट्रेन स्टेशन पर पहुंचने लगी तो माँ का चेहरा उसे सबसे ज़्यादा याद आने लगा। छोटा भाई स्टेशन पर लेने पहुंच गया था। दोनों के बीच रास्ते भर बातों का आदान प्रदान हुआ। घर पर माँ प्रतीक्षा कर रही थी। बड़े बेटे को देखकर आँखों की चमक चौगुनी हो गई थी। माँ ने उसके नहाने धोने के बाद आराम करने को कहा। अतुल थका हुआ भी था, सो जल्दी ही नींद आ गई। बच्चों के शोर से नींद खुली तो दोपहर हो चली थी। दोनों बच्चे बड़े प्यार से ताऊ जी से मिले। थोड़ी बहुत चॉकलेट्स जो वह लाया था उनमें उसने बांट दी। दोपहर के लंच के दौरान बातें हुई जिसमें कई किस्सों का आदान प्रदान हुए। माँ के हाथ का ढोकला, मक्के के व्यंजन, अचार दोबारा चखने को मिला तो लगने लगा कि अपने देश में ज़िंदगी कितनी सुकूनदायक है। अपना देश, अपने लोग, अपना खाना पीना। विदेशों में तो दशहरा, दिवाली की अनुमति से मनानी पड़ती है। त्यौहार का मज़ा ही नहीं रह जाता। वहाँ पैसा तो है पर एक अजीब सा खालीपन है। हालांकि वहाँ पर काम करने की जिद भी उसी ने की थी। फिर बहन और जीजाजी ने अपने माध्यमों के प्रभाव से उसकी नौकरी लगवा दी थी, पर काम का दबाव बहुत था और आराम, सुरक्षा तथा स्थायित्व तो बिल्कुल भी नहीं। विदेशों में दो पैसा कमा के वहाँ की लग्जरी लाइफस्टाइल से भले ही आप पड़ोसियों को प्रभावित कर लें, पर मन ही मन तो उस तोते की तरह महसूस करते हैं जो पिंजरे में महंगा खाना खाता है लेकिन उड़ नहीं सकता। दस पंद्रह दिन तो पंख लगा के उड़ गए। बच्चे, बच्चों के साथ वॉकिंग पर जाना, रिश्तेदारों से मिलना, अपने पुराने सहकर्मियों से मुलाकात, कुछ लाइफ इंश्योरेंस के काम। भाई का घर और उसका घर एक ही बिल्डिंग में था। पत्नी की कभी माँ से नहीं बनी थी, या यूँ कहें कि उसने भी आर्थिक लालच में बनाने की कोशिश ही नहीं की, सो माँ उसके पास कभी नहीं रही। वही अपनी बीवी बच्चों समेत त्योहारों पर छोटे भाई के घर आ जाता था। माँ के कुछ छुटपुट खर्चे के अलावा समस्त खर्चे रिश्तेदारों से लेन देन सब छोटे के माथे थे। भाई की बीवी नौकरी पेशा थी, घर दफ्तर दोनों संभालती थी। कामकाजी होने के बावजूद भी उसने घर में सामंजस्य रखा हुआ था। अतुल माँ की सहनशीलता व कार्यशैली को इसका जिम्मेदार मानता था। माँ बहू को कुछ कहती ही नहीं थी, आगे बढ़कर काम कर देती थी। बाइयों के रहते हुए भी घर गृहस्थी में अनेक काम होते हैं। माँ सभी को साथ लेती थी। गेहूं बीनना, अचार बनाना, बड़ियाँ, चिप्स डालना, यह सारे काम कहाँ बहू से सधते। वह तो ठहरी कामकाजी महिला। उस दिन तो हद ही हो गई। बहू की जोरों की आवाज़ उसके कानों में पड़ी। वह सुबह बच्चों के टिफ़िन में ब्रेड पकौड़ा देना चाह रही थी और घर में ब्रेड नहीं थी। उसने माँ को कहा कि वह मार्केट में ही थी, बता देती तो ले आती। इतना सुनना था कि अतुल को गुस्सा आ गया। इतना शोषण बेचारी विधवा बेसहारा माँ का। यह हश्र। अतुल माँ को अपने कमरे में ले आया। उसने माँ से कहना शुरू किया कि बहू उनसे नौकरानी की तरह ट्रीट करती हैं, उनका शोषण हो रहा है। भाई भी कुछ नहीं कहता, पर माँ ने उसे चुप करा दिया। खैर, जाने का वक्त भी आ गया। भरे गले से उसने माँ से विदा ली। लग रहा था मानो माँ को जुल्म सहने के लिए छोड़कर जा रहा हो। माँ ने उसकी मन स्थिति भांप ली थी। वे बोली कि वह उसकी चिंता ना करे, वह छोटे बेटे के साथ बहुत खुश है। बहू अपनी उसकी अपनी ही है और उसमें तथा अपने बेटे में वे कोई फ़र्क नहीं समझती हैं। अतुल ने हैरानी से माँ की तरफ देखा।
उन, उनकी आंखों में दृढ़ निश्चय था। कामकाजी होने के बावजूद बहू ने कभी भी स्वयं को घर से अलग नहीं समझा था। उसकी भावनाओं और ज़रूरतों को हमेशा ख्याल रखा था और उसे माँ का दर्जा दिया था। थोड़े बहुत झगड़े या मतभेद तो हर घर में होते हैं। घर के काम तो वह स्वयं टाइम पास करने के लिए और फिट रहने के लिए खुद ही करती हैं। छोटी बहू ने स्वार्थ नहीं, हमेशा घर घर का हित देखा। अगर हम बहुओं में कमी और उनके काम में मीन मेख निकाल कर उन्हें अलग मानते रहेंगे तो परिवार में एकता कैसे बनेगी? परिवार में सामंजस्य नहीं होगा तो काम सधेंगे कैसे? बहू भी तो अपना घर छोड़कर ससुराल ही की हर रीत अपनाती है, फिर उसे हमेशा संदेह से देखना कहाँ तक उचित है? नौकरी पेशा होते हुए भी कभी कामकाज में चोरी नहीं की। घर में बेटी की तरह रही। देर हो रही थी अतुल को जाने के लिए। माँ ने आशीर्वाद दिया तो उसके चेहरे पर तृप्ति थी। अतुल माँ के इस मॉडर्न दृष्टिकोण पर हैरान था। दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी? क्या सभी सास को अतुल की माँ जैसा होना चाहिए? यदि आपका जवाब हाँ है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हर एक कहानी कुछ ना कुछ कहती है, उसे हम हमारे को बहुत शिक्षा मिलती है। आज हर एक घर, हर एक परिवार टूटते जा रहे हैं। सास ससुर को बहुएं और बहुओं को सास ससुर कड़वे लगते हैं, फिर वह सास ससुर को वृद्धाश्रम छोड़ देती हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। बहू भी तो बेटी ही है और सास भी तो माँ ही है। यदि आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिल सके। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।